Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPSSSC PET का जो एग्ज़ाम है 20 अगस्त को प्रस्तावित है और निश्चित तौर पर आप पूरी मेहनत के साथ इसकी तैयारी में लगे होंगे। और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं current affairs की, जो इसमें जीएस का पोर्शन आएगा तो इसमें current affairs के कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे एवं कितने महीने तक का जो आपका current affairs है वो इसमें कवर किया जाएगा। बहुत से बच्चे लगातार पूछ रहे थे कि सर इसमें जो current affairs है वो कहाँ तक का पूछा जा सकता है, क्या पूरा एक साल का current affairs आएगा? तो देखिए, अगर हम बड़े एग्ज़ामों की बात करें जैसे कि पीसीएस के एग्ज़ाम हो, यूपीपीएससी करवाता है तो वहाँ पर, या फिर यूपीएससी हो, वहाँ पर एक साल दो साल का जो current affairs है वो पूछा जाता है और छः महीने तक के अंदर का जो current affairs के क्वेश्चन रहते हैं उनकी संख्या ज़्यादा होती है। लेकिन बात करें अगर UPSSSC की और UPSSSC के पिछले जो एग्ज़ाम हुए हैं उनकी, तो उनमें जो current affairs पूछा गया है वो छः माह से तीन माह और लगभग इतना ही जो है वो पूछा जाता है। छः माह के ऊपर के जो क्वेश्चन है वो ना के बराबर पूछे जाते हैं, या फिर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई क्वेश्चन हुआ छः माह के ऊपर का तो ही पूछा जाता है, वरना सारा जो current affairs है वो छः माह के अंदर ही पूछ लिया जाता है। उसमें भी जो आपके एक और दो महीने हैं, जैसे कि आपका अगस्त में एग्ज़ाम है तो जो जुलाई है और जून है, जून और जुलाई का जो current affairs है इसके जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग जो तैयारी कर रहे हैं और current affairs का रिवीजन वगैरह कर रहे हैं, वैसे तो आप डेली current affairs या मंथली जो भी जैसे भी पढ़ते होंगे current affairs, लेकिन अब एग्ज़ाम के लिए आप जो रिवीजन कर रहे होंगे तो इसमें आप छः माह तक का जो current affairs है वो अच्छे से तैयार कर लें। लेकिन जो जून और जुलाई का है इसमें ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं होना चाहिए जो आपको current affairs के सेक्शन से ना बने, तो ऐसी बिल्कुल भी कमी नहीं छोड़नी है। और सबसे ज़्यादा ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे current affairs में वो जून और जुलाई से ही पूछे जाएंगे। और अगस्त में आपका पेपर है तो अगस्त के क्वेश्चन आना बहुत ही मुश्किल है, और अगर आप करंट अफेयर डेली पढ़ते हैं तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, वो तो तैयार हो गए ही। तो जून और जुलाई का current affairs बहुत अच्छे से तैयार कर लें और बाकी आप छः माह का जो current affairs है उसको एक दो बार रिवाइज ज़रूर कर लें। और बात करें कि कितने क्वेश्चन जो है आएंगे, तो क्वेश्चन current affairs की अगर बात करें कि कितने रहेंगे तो छः सात क्वेश्चन जो आपके current affairs के वो रहने वाले हैं। और टोटल बात करें दस क्वेश्चन के लगभग जो आपके current affairs के रहेंगे, दस से बारह, जो कि जीके से रिलेटेड करके रहेंगे। तो पाँच छः सात क्वेश्चन तो डायरेक्ट जो current affairs के वो होंगे और तीन चार क्वेश्चन रिलेट करके पूछे जा सकते हैं। तो इतना आपका जो current affairs के सेक्शन में है क्वेश्चन पूछा जाना है। और सभी एग्जाम में current affairs का महत्व आप जानते ही हैं कितना महत्वपूर्ण होता है current affairs का सेक्शन। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.